आज हम सीखेंगे दो परिमेय संख्याओं के बीच परिमेय संख्याएँ ज्ञात करना। चलिए एक खेल खेलें। इस खेल में हम तीन वर्ग लेंगे। पहले और तीसरे वर्ग में सिर्फ़ एक संख्या लिखी जा सकती है, जबकि बीच वाले वर्ग में अनेक संख्याएँ लिखी जा सकती है। इस खेल का नियम यह है कि बीच में दर्शाए गए वर्ग में सिर्फ़ ऐसी संख्याएँ लिखी जा सकती है, जिसका मान पहले वर्ग में लिखी संख्या से अधिक, लेकिन तीसरे वर्ग में लिखी गई संख्या से कम हो, यानी कि दूसरे वर्ग की संख्या का मान पहले और तीसरे वर्ग में लिखी संख्याओं के मान के बीच में हो। तो चलिए खेल की शुरुआत करें। यदि पहले और तीसरे वर्ग में प्राकृत संख्याएँ यानी नेचुरल नंबर्स सैंतीस और इकतालीस हो तो बीच वाले वर्ग में कौन सी प्राकृत संख्याएँ लिखी जा सकती है? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। इस वर्ग में हम अड़तीस, उनतालीस और चालीस इत्यादि प्राकृत संख्याएँ लिख सकते हैं। इनके अलावा कोई भी प्राकृत संख्या नहीं लिख सकते। इसी तरह किन्हीं भी दो प्राकृत संख्याओं के बीच निश्चित प्राकृत संख्याएँ होती है। अब मान लीजिए पहले और तीसरे वर्ग में हमने पूर्णांक यानी इंटीजर्स ऋण तीन और तीन लिखे तो बताइए बीच वाले वर्ग में कौन से पूर्णांक लिखे जा सकते हैं? सोचिए सोचिए। आपका जवाब बिल्कुल सही है। इसमें हम ऋण दो, ऋण एक, शून्य, एक, दो पूर्णांक लिख सकते हैं। इनके अलावा और कोई भी पूर्णांक नहीं लिख सकते। इस तरह से किन्हीं भी दो पूर्णांकों के बीच निश्चित पूर्णांक होते हैं। अब क्या आप बता पाएँगे कि यदि हमें बीच वाले वर्ग में ऋण तीन और तीन के बीच आने वाली परिमेय संख्याएँ यानी रैशनल नंबर्स लिखनी होती तो वे कौन सी होगी? चलिए हम बताते हैं। हम ऋण तीन को ऋण तीस बटे दस लिख सकते हैं। इसी तरह तीन को तीस बटे दस लिख सकते हैं। इस तरह से अब ऋण तीन और तीन के बीच इस प्रकार परिमेय संख्याएँ लिखी जा सकती है। इसी तरह हम ऋण तीन को ऋण तीन सौ बटे सौ और तीन को तीन सौ बटे सौ इस प्रकार भी लिख सकते हैं। इन्हें देखकर अब हम कह सकते हैं कि इनके बीच इस प्रकार परिमेय संख्याएँ लिख सकते हैं। हम ऋण तीन को ऋण तीन हज़ार बटे एक हज़ार और तीन को तीन हज़ार बटे एक हज़ार भी लिख सकते हैं। इस प्रकार इनके बीच अब हम इत्यादि परिमेय संख्याएँ लिख सकते हैं।
इसी प्रकार हम किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं के बीच अपरिमित यानी इनफाइनाइट परिमेय संख्याएँ ज्ञात कर सकते हैं, यानी कि किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं के बीच अपरिमित परिमेय संख्याएँ होती है। जरा सोचिए, क्या हम परिमेय संख्या सात बटे दो को ऋण तीन और तीन के बीच की परिमेय संख्या कह सकते हैं? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। यदि ए बी सी तीन परिमेय संख्याएँ जहाँ ए सी से कम है, तब बी इन दोनों के बीच की परिमेय संख्या केवल उस स्थिति में कहलाएगी जब बी ए से बड़ी लेकिन सी से छोटी हो। यहाँ सात बटे दो बराबर तीन और एक बटे दो है, जो कि ऋण तीन और तीन दोनों से बड़ी संख्या है, इसलिए हम इसे ऋण तीन और तीन के बीच की संख्या नहीं कह सकते। इसी तरह संख्याओं के मानों की तुलना करके आप यह पता कर सकते हैं कि कोई संख्या दी गई संख्याओं के बीच में आती है या नहीं। यह तुलना संख्या रेखा पर भी की जा सकती है। चलिए अब दो परिमेय संख्याओं के बीच परिमेय संख्याएँ ज्ञात करने की कुछ दिलचस्प विधियाँ सीखें। मान लीजिए हमें दो बटे नौ और छह बटे सात के बीच परिमेय संख्याएँ ज्ञात करनी है। इसके लिए पहले हम दोनों परिमेय संख्याओं का हर समान करेंगे। चूँकि दो बटे नौ के हर नौ और छह बटे सात के हर सात का लघुत्तम समापवर्त्य यानी एलसीएम तिरसठ है, इसलिए हम प्रत्येक परिमेय संख्या के अंश और हर दोनों को उपयुक्त संख्या से गुणा करके दोनों परिमेय संख्याओं का हर तिरसठ करेंगे। इससे हमें दो बटे नौ की तुल्य परिमेय संख्या यानी इक्विवेलेंट रैशनल नंबर चौदह बटे तिरसठ और छह बटे सात की तुल्य परिमेय संख्या चौवन बटे तिरसठ प्राप्त होगी। अब इनके बीच पंद्रह बटे तिरसठ, सोलह बटे तिरसठ से बावन बटे तिरसठ, तिरपन बटे तिरसठ इत्यादि परिमेय संख्याएँ लिखी जा सकती है। अब चलिए दो परिमेय संख्याओं के बीच परिमेय संख्याएँ ज्ञात करने की एक और दिलचस्प विधि सीखें। इसे हम दो बटे नौ और छह बटे सात के बीच की परिमेय संख्याएँ ज्ञात करते हुए समझेंगे। पहले हम इन परिमेय संख्याओं को संख्या रेखा यानी नंबर लाइन पर निरूपित करेंगे। संख्या रेखा पर शून्य से एक के बीच की दूरी को नौ बराबर भागों में विभाजित कर इनमें से दो भाग लेकर हम संख्या दो बटे नौ दर्शा सकते हैं। इसी तरह हम शून्य से एक के बीच की दूरी को सात बराबर भागों में विभाजित कर इनमें से छह भाग लेकर संख्या छह बटे सात दर्शा सकते हैं।
अब हम दो बटे नौ और छह बटे सात का माध्य यानी मीन ज्ञात करेंगे। किन्हीं दो परिमेय संख्याओं a और b का माध्य a धन b बटे दो होता है। इस तरह से हम दोनों परिमेय संख्याओं के योग को दो से विभाजित करेंगे। इससे हमें दो बटे नौ और छह बटे सात का माध्य चौंतीस बटे तिरसठ प्राप्त होगा। यह दो बटे नौ और छह बटे सात के बीच की परिमेय संख्या है। इसी तरह क्या आप दो बटे नौ और चौंतीस बटे तिरसठ का माध्य ज्ञात कर सकते हैं? वीडियो रोककर प्रयास कीजिए। चलिए हम बताते हैं। यह हम इस प्रकार करेंगे। इससे दो बटे नौ और चौंतीस बटे तिरसठ के बीच की परिमेय संख्या चौबीस बटे तिरसठ प्राप्त होगी। इस तरह हम दो बटे नौ और छह बटे सात के बीच अपरिमित परिमेय संख्याएँ ज्ञात कर सकते हैं। तो आज हमने सीखा दो परिमेय संख्याओं के बीच परिमेय संख्याएँ ज्ञात करना। अगले वीडियो में इनसे जुड़े कुछ उदाहरण देखेंगे। आज हम देखेंगे दो परिमेय संख्याओं के बीच की परिमेय संख्याएँ ज्ञात करने के उदाहरण। अध्यापक ने अर्णव को सात बटे चार और नौ बटे चार के बीच की तीन परिमेय संख्याएँ ज्ञात करने के लिए कहा। अर्णव ने उत्तर दिया दो, पंद्रह बटे आठ और उन्नीस बटे आठ। क्या उसका दिया हुआ उत्तर सही है? अर्णव ने दिया हुआ उत्तर सही है या नहीं, यह ज्ञात करने के लिए हमें देखना होगा कि ये सभी संख्याएँ सात बटे चार और नौ बटे चार के बीच में आती है या नहीं। क्या आप बता सकते हैं यह हम कैसे ज्ञात करेंगे? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। यदि ए बी सी परिमेय संख्याएँ जहाँ ए सी से कम है, तब बी इन दोनों के बीच की परिमेय संख्या केवल उस स्थिति में कहलाएगी जब बी ए से बड़ी लेकिन सी से छोटी हो। यहाँ सात बटे चार, नौ बटे चार से छोटी संख्या है। इस तरह से हमें यहाँ देखना होगा कि दो, पंद्रह बटे आठ और उन्नीस बटे आठ इनमें से प्रत्येक संख्या सात बटे चार से बड़ी लेकिन नौ बटे चार से छोटी है या नहीं। हम दो को आठ बटे चार लिख सकते हैं। इस तरह से हमें ज्ञात होता है कि सात बटे चार आठ बटे चार से छोटी और आठ बटे चार नौ बटे चार से छोटी, यानी कि दो, सात बटे चार और नौ बटे चार के बीच की परिमेय संख्या है। क्या पंद्रह बटे आठ भी इन दोनों परिमेय संख्याओं की बीच की परिमेय संख्या है? सोचिए सोचिए।
बिल्कुल सही। यदि हम सात बटे चार को चौदह बटे आठ और नौ बटे चार को अठारह बटे आठ लिखें तो हमें ज्ञात होता है कि चौदह बटे आठ पंद्रह बटे आठ से छोटी और पंद्रह बटे आठ अठारह बटे आठ से छोटी है, इसलिए पंद्रह बटे आठ भी सात बटे चार और नौ बटे चार के बीच की परिमेय संख्या है। यदि हम उन्नीस बटे आठ की बात करें तो यह चौदह बटे आठ और अठारह बटे आठ दोनों से बड़ी है, इसलिए यह परिमेय संख्या सात बटे चार और नौ बटे चार इन दोनों के बीच की परिमेय संख्या नहीं है, इसलिए यहाँ अर्णव का उत्तर गलत है। सात बटे चार और नौ बटे चार के बीच की कुछ परिमेय संख्याएँ हैं सत्रह बटे आठ, बाईस बटे बारह, तेईस बटे बारह। अगला उदाहरण, ऋण चार बटे ग्यारह और दो बटे तीन के बीच की दस परिमेय संख्याएँ ज्ञात कीजिए। चलिए इसे प्रत्येक विधि का पुनः अवलोकन करते हुए हल करें। हम ऋण चार बटे ग्यारह और दो बटे तीन का हर समान करेंगे। इसके लिए हम ऋण चार बटे ग्यारह के अंश और हर दोनों को तीन से गुणा करेंगे, जिससे इसकी तुल्य परिमेय संख्या प्राप्त होगी ऋण बारह बटे तैंतीस। इसी तरह दो बटे तीन की तुल्य परिमेय संख्या प्राप्त होगी बाईस बटे तैंतीस। अब हम कह सकते हैं कि ऋण चार बटे ग्यारह यानी ऋण बारह बटे तैंतीस और दो बटे तीन यानी बाईस बटे तैंतीस के बीच परिमेय संख्याएँ हैं ऋण ग्यारह बटे तैंतीस, ऋण दस बटे तैंतीस, ऋण नौ बटे तैंतीस, ऋण आठ बटे तैंतीस इत्यादि, उन्नीस बटे तैंतीस, बीस बटे तैंतीस, इक्कीस बटे तैंतीस। इनमें से कोई भी दस परिमेय संख्याएँ लेकर दिए सवाल का जवाब दिया जा सकता है। अगला उदाहरण, माध्य यानी मीन ज्ञात करते हुए परिमेय संख्याओं पाँच बटे बारह और सात बटे अठारह के बीच की तीन परिमेय संख्याएँ ज्ञात कीजिए। किन्हीं दो परिमेय संख्याओं a और b का माध्य a धन b बटे दो होता है। इस तरह से पाँच बटे बारह और सात बटे अठारह का माध्य है पाँच बटे बारह धन सात बटे अठारह विभाजित दो बराबर उनतीस बटे बहत्तर। इसी तरह वीडियो रोककर आप पाँच बटे बारह और उनतीस बटे बहत्तर का माध्य ज्ञात कीजिए।
आपको परिणाम उनसठ बटे एक सौ चवालीस प्राप्त होगा। इसी तरह हम उनतीस बटे बहत्तर और सात बटे अठारह का माध्य ज्ञात कर सकते हैं। इनका माध्य होगा उन्नीस बटे अड़तालीस। इस तरह पाँच बटे बारह और सात बटे अठारह के बीच की तीन परिमेय संख्याएँ हैं उनसठ बटे एक सौ चवालीस, उनतीस बटे बहत्तर, उन्नीस बटे अड़तालीस। अब आप चौदह बटे पाँच और नौ बटे ग्यारह के बीच की तीन परिमेय संख्याएँ स्वयं ज्ञात कीजिए। तो आज हमने देखे दो परिमेय संख्याओं के बीच की परिमेय संख्याएँ ज्ञात करने के उदाहरण।
हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम वर्ग संख्याएँ तथा इनके गुणधर्मों के बारे में सीखेंगे। आइए एक मजेदार चित्र देखते हैं। क्या आप इसे पहचानते हैं? जी हाँ, यह सांप सीढ़ी के खेल का बोर्ड है। इसमें दस वर्गों की दस कतारें होती हैं। इस प्रकार इसमें कुल एक सौ छोटे-छोटे वर्ग होते हैं। अब आप इस शतरंज के बोर्ड को देखिए। इसमें काले और सफेद रंगों के कुल कितने वर्ग हैं? बिल्कुल सही, इसमें आठ वर्गों की आठ कतारें हैं। इसलिए इसमें काले और सफेद रंगों के कुल चौसठ वर्ग हैं। क्या आप दोनों संख्याओं में कुछ समानताएँ देख पा रहे हैं? हाँ, बिल्कुल सही। हम दोनों संख्याओं को किसी संख्या के घात दो के रूप में लिख सकते हैं। क्या आप जानते हैं कि ऐसी सभी प्राकृत संख्याएँ जिनको हम किसी प्राकृत संख्या की घात दो के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, उन्हें हम वर्ग संख्या या पूर्ण वर्ग संख्या कहते हैं। जैसे इन संख्याओं को देखिए, यहाँ संख्या एक, चार, नौ तथा सोलह वर्ग संख्याएँ हैं। आइए अब हम एक से बीस तक की संख्याओं के वर्गों को देखते हैं। आप चाहें तो वीडियो को यहाँ रोककर अपनी कॉपी पर सारे वर्ग लिख सकते हैं। एक से बीस तक की संख्याओं का वर्ग करने पर आपको ऐसी वर्ग संख्याओं की सारणी मिली होगी। ध्यान दीजिए कि इन वर्ग संख्याओं के इकाई के स्थान का अंक क्या है? जी हाँ, सभी वर्ग संख्याओं के इकाई के स्थान पर केवल शून्य, एक, चार, पाँच, छह तथा नौ में से कोई एक संख्या ही आ रही है।
अब आप ये सोच रहे होंगे कि क्या ये सभी पूर्ण वर्ग संख्याओं के लिए मान्य हैं? तो हाँ, ये सभी पूर्ण वर्ग संख्याओं के लिए मान्य हैं। आप चाहें तो वीडियो को यहाँ रोककर आगे की पूर्ण वर्ग संख्याओं की भी जांच कर सकते हैं। लेकिन क्या हम यह कह सकते हैं कि शून्य, एक, चार, पाँच, छह या नौ से समाप्त होने वाली हर संख्या पूर्ण वर्ग संख्या होगी? आइए कुछ ऐसी संख्याओं की जांच करते हैं। इन संख्याओं पर जरा ध्यान दीजिए। इनके अंत में शून्य, एक, चार, पाँच, छह तथा नौ में से कोई एक संख्या जरूर है, लेकिन ये वर्ग संख्याएं नहीं हैं। यानी हम ये कह सकते हैं कि सारी संख्याएं जिनके अंत में ये संख्याएं आती हैं, वो जरूरी नहीं कि पूर्ण वर्ग संख्याएं हों। चलिए अब कुछ और रोचक संख्याओं के बारे में जानते हैं। आपने इस एक से बीस तक के वर्गों की सारणी में देखा होगा कि वर्गों के इकाई के स्थान पर संख्याएं दो, तीन, सात तथा आठ एक बार भी नहीं आई हैं। क्या आप कोई ऐसी वर्ग संख्या ढूंढ सकते हैं जिसके इकाई में इनमें से कोई एक संख्या आती हो? आप नहीं ढूंढ पाए होंगे क्योंकि ऐसी कोई वर्ग संख्या नहीं हो सकती। इसलिए जिन संख्याओं के अंत में दो, तीन, सात तथा आठ आता है, वो पूर्ण वर्ग संख्याएं नहीं हो सकती। क्या आपने 10 और 20 के वर्गों पर ध्यान दिया? यहाँ वर्गों में शून्यों की संख्या मूल संख्या में शून्यों की संख्या की दोगुनी है। जैसे इन संख्याओं को देखिए, इसका मतलब वर्गों के अंत में शून्य की संख्या दोगुनी होगी, यानी कि इनकी संख्या हमेशा सम संख्या ही होगी। यहाँ आप अगर वर्ग संख्याओं की सारणी को ध्यान से देखेंगे तो ये पाएंगे कि सम संख्याओं के वर्ग सम संख्याएं हैं और विषम संख्याओं के वर्ग विषम संख्याएं हैं। इस वीडियो में हमने वर्ग संख्याओं के बारे में तथा विभिन्न संख्याओं को देखकर उनके वर्ग संख्या होने का अनुमान लगाना सीखा। अगले वीडियो में हम वर्ग संख्याओं से जुड़े कुछ उदाहरण देखेंगे। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने वर्ग संख्याएं तथा उनके गुणधर्मों के बारे में सीखा था। इस वीडियो में हम इनके कुछ उदाहरण देखेंगे। इन संख्याओं के वर्गों में शून्यों की संख्या कितनी होंगी? आप यहाँ वीडियो को रोककर उत्तर सोच सकते हैं।
क्या आपको शून्यों की संख्या ढूँढने में परेशानी हो रही है? चलिए हम मिलकर ढूंढते हैं। संख्या 50 में एक शून्य है और संख्या 100 में दो शून्य है। वर्गों के अंत में शून्य की संख्या दो गुनी होगी, यानी कि इनकी संख्या हमेशा सम संख्या ही होगी। इसलिए 50 के वर्ग में दो शून्य होंगे और 100 के वर्ग में चार शून्य होंगे। है ना आसान? अब अगर मैं कहूँ कि आपको निम्नलिखित संख्याओं में से पूर्ण वर्ग संख्याएँ ढूंढनी है तो आप कैसे ढूंढोगे? आप यहाँ वीडियो रोककर उत्तर सोच सकते हैं। चलिए साथ मिलकर इसका हल ढूंढते हैं। यहाँ सबसे पहले हम देखेंगे कि दी गई संख्याओं में से कितनी संख्याओं के इकाई के स्थान पर दो, तीन, सात तथा आठ है। हम जानते हैं कि जिस संख्या के इकाई के स्थान पर इन संख्याओं में से कोई एक संख्या हो तो वह संख्या पूर्ण वर्ग संख्या कभी नहीं हो सकती। इसलिए संख्याएँ तिरपन, बासठ और सड़सठ पूर्ण वर्ग संख्याएँ नहीं हो सकती हैं। अब हमारे पास बच गए हैं पचास, इक्यावन और चौसठ। क्या आप बची हुई संख्याओं में से किसी और संख्या को भी वर्ग संख्याओं के गुणधर्म के आधार पर पहचान सकते हैं? बिल्कुल सही। पूर्ण वर्ग संख्या होने के लिए किसी संख्या के अंत में शून्यों की संख्या सम होनी चाहिए, लेकिन यहाँ 50 में केवल एक ही शून्य है, इसलिए यह संख्या भी पूर्ण वर्ग संख्या नहीं होगी। चलिए अब इन दो बची हुई संख्याओं की जाँच करते हैं। दोनों संख्याओं को हम गुणनखंड के रूप में इस प्रकार लिख सकते हैं। यहाँ हम देख सकते हैं कि हम सिर्फ़ चौसठ को किसी संख्या के घात दो के रूप में लिख सकते हैं, अतः चौसठ एक पूर्ण वर्ग संख्या है। यह प्रश्न आपके अभ्यास के लिए दिए गए हैं। आप यहाँ वीडियो को रोककर उत्तर सोच सकते हैं। इन प्रश्नों के उत्तर नीचे दिए गए हैं। इस वीडियो में हमने वर्ग संख्याएँ तथा इनके गुणधर्मों से जुड़े कुछ उदाहरण देखे। अगली वीडियो में हम इनसे जुड़ी गलत अवधारणाओं तथा सामान्य गलतियों के बारे में जानेंगे। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने वर्ग संख्याएँ तथा इनके गुणधर्मों से जुड़े उदाहरण देखे। इस वीडियो में हम इनसे जुड़ी गलत अवधारणाओं तथा सामान्य गलतियों के बारे में जानेंगे। आइए दिए गए कथन को सही या गलत कथन के रूप में चयन करते हैं। आप चाहें तो वीडियो को यहाँ रोककर उत्तर सोच सकते हैं।
अगर आप इस कथन को सही मान रहे हैं तो आप यह सोच रहे होंगे कि इस संख्या के अंत में चार है तो यह संख्या एक पूर्ण वर्ग संख्या होगी, लेकिन यह सही नहीं है। चलिए इस संख्या का गुणन खंडन करते हैं। गुणनखंड करने पर हम देखते हैं कि संख्या चौवन को हम पूर्ण संख्या से किसी संख्या के घात दो के रूप में नहीं लिख सकते हैं, इसलिए यह कथन गलत है। आइए अब अगले कथन को देखते हैं। संख्या एक हजार नौ सौ सतासी के वर्ग के इकाई के स्थान पर चार आएगा, सही या गलत? आप चाहें तो वीडियो को यहाँ रोककर उत्तर सोच सकते हैं। कभी-कभी कई लोग वर्ग के स्थान पर उस संख्या को दो से गुना कर देते हैं। अगर आप इस संख्या को भी दो से गुणा कर देंगे तो आपको गुणनफल संख्या के इकाई के स्थान पर चार मिलेगी, जो कि गलत है। आइए इसका सही हल देखते हैं। दी गई संख्या के इकाई के स्थान पर सात है और हम जानते हैं कि संख्या सात के वर्ग के इकाई के स्थान पर संख्या नौ आती है। इसका मतलब संख्या एक हजार नौ सौ सतासी के वर्ग के इकाई के स्थान पर भी संख्या नौ आएगी, इसलिए यह कथन गलत है। आइए अब इस कथन की जांच करते हैं। आप चाहें तो वीडियो को यहाँ रोककर उत्तर सोच सकते हैं। अगर आप इस कथन को असत्य मान रहे हैं तो आप यह सोच रहे होंगे कि चौसठ एक पूर्ण वर्ग संख्या है और इस संख्या के अंत में शून्य भी है, इसलिए यह एक पूर्ण वर्ग संख्या होगी, लेकिन यह गलत है। हम जानते हैं कि पूर्ण वर्ग संख्या होने के लिए किसी संख्या के अंत में शून्यों की संख्या सम होनी चाहिए। इस संख्या में शून्य की संख्या तीन है, जो कि एक सम संख्या नहीं है, इसलिए यह संख्या एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। अतः यह कथन असत्य नहीं बल्कि सत्य है। अब आप इस कथन को देखिए। आप चाहें तो वीडियो को यहाँ रोककर उत्तर सोच सकते हैं। अगर आप इस कथन को सत्य मान रहे हैं तो आप यह सोच रहे होंगे कि इस संख्या के अंत में शून्य की संख्या सम है, इसलिए यह एक पूर्ण वर्ग संख्या होगी, लेकिन यह गलत है। हम जानते हैं कि पूर्ण वर्ग संख्या के अंत में शून्य की संख्या सम होनी चाहिए, लेकिन यह जरूरी नहीं कि जिस संख्या के अंत में शून्यों की संख्या सम होगी वह एक पूर्ण वर्ग संख्या ही होगी। चलिए दी गई संख्या को गुणनखंड के रूप में देखते हैं। यहाँ हमने देखा कि इस दी गई संख्या को पूरी तरह से किसी संख्या के घात दो के रूप में नहीं लिख सकते, इसलिए यह संख्या एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। अतः यह कथन एक असत्य कथन है। इस वीडियो में आज हमने वर्ग संख्याएं तथा इनके गुणधर्म से संबंधित गलत अवधारणाओं तथा सामान्य गलतियों के बारे में सीखा। आशा करते हैं कि आप इन गलतियों को नहीं दोहराएंगे। धन्यवाद।